Hello everyone, welcome to A A online solution. आज की वीडियो में बात करने वाले हैं class 12th 100 marks Hindi के बारे में। तो 100 marks आज हम हिंदी पढ़ने वाले हैं, जो वो है बातचीत। ये जो है आपका गद्यखंड में पहला जो है चैप्टर जिसका नाम है बातचीत, ठीक है। तो बातचीत से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे सभी वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बस एक आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोलूँगा, बल्कि आप वीडियो को अंत तक देखिए, समझ आने पर आपको पीडीएफ भी दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं जी। तो देखिए यहाँ पर कहता है पहला कि बातचीत। तो यहाँ पर हमें समझना क्या कि बातचीत के लिखने वाले कौन है, बालकृष्ण भट्ट है, क्योंकि राइटर का नाम भी बोर्ड एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बातचीत के लिखने वाले कौन है, बालकृष्ण भट्ट है, इसको याद करना है, ये इंपॉर्टेंट है। अब बढ़ते हैं पहला नंबर सवाल की ओर। बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार डॉट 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 है, यानी कि बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार निबंध निबंधकार कौन है या लिखने वाला कौन है। तो बात तो बराबर हुआ, क्योंकि बातचीत के राइटर कौन है, बालकृष्ण भट्ट है, और निबंधकार बात बराबर है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। और यहाँ पर हमें पता क्या चला कि बा, बातचीत जो है एक निबंध है, एक निबंध है, बातचीत कहानी नहीं है बल्कि एक क्या है, निबंध है। आप यहाँ पर क्वेश्चन के अनुमान से भी इसका आंसर पता कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है कि बातचीत निबंध के निबंधकार, यानी कि बातचीत निबंध है तब ना यहाँ पर निबंधकार बोल रहा, तो बालकृष्ण भट्ट होगा, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये है हमारा इस वीडियो का सेकंड नंबर सवाल। सेकंड नंबर सवाल देखिए क्या कहता है क्या, बालकृष्ण भट्ट किस युग के रचनाकार है। बालकृष्ण भट्ट जो है वो किस युग के रचनाकार है जी, तो वो जो है भारतेंदु युग के रचनाकार है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट होगा। देखते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन। सौ आजान एक सुजान, सौ आजान एक सुजान उपन्यास के लेखक कौन है? तो सौ आजान एक सुजान उपन्यास के जो लेखक है वो है बालकृष्ण भट्ट। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट होगा। जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं सारा आपको क्वेश्चन मिलेगा, बस आप वीडियो को अंत तक देखो, ठीक है। क्वेश्चन आपको देने में कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से Download कर सकते हो। चलिए फोर्थ नंबर सवाल को देखते हैं। आर्ट ऑफ कन्वे कन्वर्सेशन कहाँ के लोगों में सर्वाधिक प्रचलित है? आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन कहाँ के लोगों में जो है सर्वाधिक प्रचलित है? ऑप्शन देखिए, यूरोप के लोगों में या एशिया के लोगों में या भारत के लोगों में या इंग्लैंड के लोगों में। तो आर्ट ऑफ कन्वे कंजर्वेशन जो है हमारा जो सर्वाधिक प्रचलित है वो है हमारा जी यूरोप में। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा फाइव नंबर सवाल है। क्वेश्चन कहता है जी बालकृष्ण भट्ट ने किस पत्रिका का संपादन किया था? यानी कि बालकृष्ण भट्ट जो है वो किस पत्रिका का संपादन किया था? तो वो किया था जी हमारा फाइव का ए होगा, यानी कि प्रदीप, प्रदीप पत्रिका का जो है संपादन किया था इनमें से, यानी कि ये चारों ऑप्शन में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बातचीत के माध्यम से बालकृष्ण भट्ट क्या बताना चाहते थे? यानी बातचीत के माध्यम से बालकृष्ण भट्ट जो है वो क्या बताना चाहते थे? वो जो है बातचीत की शैली को बताना चाहते थे, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। क्या बताना चाहते थे? तो बातचीत की शैली को बताना चाहते थे। आइए देखते हैं जी सेवन नंबर सवाल, तो इसको ऊपर करते हैं। सेवन नंबर सवाल कहता है जी, निम्नलिखित में से बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कौन सा है? यानी कि बालकृष्ण भट्ट का जो निवास स्थान है वह कौन सा है? तो वह जो है इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश, यानी कि उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद, हमारा ए ऑप्शन राइट होगा। याद रखना आपके बोर्ड एग्जाम में उत्तर प्रदेश ना देकर इलाहाबाद रहे तो याद रखना बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान जो है वो है इलाहाबाद में, अगर पूरा ऑप्शन रहे तो उत्तर प्रदेश। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बालकृष्ण भट्ट द्वारा कौन सा उपन्यास रचित है? यानी कि बाल गोविंद भट्ट, भट्ट के द्वारा, यानी कि ये चारों ऑप्शन में, ऑप्शन देखिए कहता है क्या, हमारी घड़ी, जैसा काम वैसा परिणाम, नई रोशनी का विष, सीता बन, अ, सीता बनवास। तो ये चारों ऑप्शन में बालकृष्ण भट्ट द्वारा कौन सी उपन्यास जो है रचित है? तो हमारा जो है एट का जो करेक्ट आंसर होगा जी वो होगा हमारा ए, यानी कि हमारी घड़ी। ठीक है, क्लियर है। हमारी घड़ी जो है वो बाल गोविंद, अ, बाल गोविंद भट्ट के द्वारा जो है उपन्यास रचित है। देखते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हमारा नाइन नंबर सवाल, बालकृष्ण भट्ट के पिता कौन थे? बालकृष्ण के पिता जो है दोस्तों वह कौन थे? तो बालकृष्ण भट्ट के जो पिता थे दोस्तों वो थे हमारा बेनी प्रसाद भट्ट, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। जब बालकृष्ण, बालकृष्ण के, अ, यानी कि लास्ट में भट्ट लगा रहेगा तो बाप के भी यानी कि पिता के भी आ-, लास्ट में भट्ट लगा रहेगा, तो याद रखना बालकृष्ण भट्ट के जो पिता थे वो थे बेनी प्रसाद भट्ट, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। जितने भी क्वेश्चन आज हम जो कवर कर रहे हैं बातचीत से, इतने क्वेश्चन आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर बोर्ड एग्जाम में बातचीत से एक भी क्वेश्चन आ जाए तो इससे बाहर नहीं आएगा। ठीक है, मेरे उम्मीद से। चलिए देखते हैं जी, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हमारा दसवां नंबर सवाल इस वीडियो का, बालकृष्ण भट्ट का जन्म कहाँ हुआ था? बालकृष्ण भट्ट का जन्म जो है दोस्तों वो कहाँ हुआ था? तो वो हुआ था हमारा तेईस जून 1844 ईस्वी को, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। बालकृष्ण भट्ट का जन्म यानी कि जन्म कहाँ हुआ था? तो तेईस जून 1844 ईस्वी को। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बालकृष्ण भट्ट की मृत्यु कब हुई थी? बाल यानी कि यहाँ पर जन्म हुआ था 1844 ईस्वी में, और यानी कि बालकृष्ण भट्ट की मृत्यु मृत्यु जो हुई थी वो हुई थी 20 जुलाई 1914 ईस्वी को, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। वो जो है 1844 ईस्वी को जन्म लिया था 23 जून को, और इस उनकी मृत्यु कब हुई थी? तो 20 जुलाई 1914 ईस्वी को उनकी मृत्यु हुई थी, यानी कि बालकृष्ण भट्ट की मृत्यु हुई थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हम लोग जानेंगे, पहले तो हम लोग जान चुके हैं बालकृष्ण भट्ट का पिता का नाम जो कि हमारा बेनी प्रसाद भट्ट था, और अब अब हम जानेंगे बालकृष्ण भट्ट का जो है माँ का नाम क्या था। तो देखिए इनकी जो माँ की नाम थी वो थी जी पार्वती देवी, ठीक है। बारह का जो हमारा राइट आंसर होगा बी होगा, पार्वती देवी था उनकी माँ का नाम। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा, पार्वती देवी, ठीक है, पार्वती देवी। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बालकृष्ण भट्ट जी ने किस शब्दकोश का संपादन किया? यानी कि ये चारों ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन कहता है अंग्रेजी शब्दकोश, उर्दू शब्दकोश, संस्कृत शब्दकोश और हिंदी शब्दकोश। तो ये चारों शब्दकोश में बालकृष्ण भट्ट जो है किसका संपादन किया था? तो हिंदी शब्दकोश का संपादन किया था। इस क्वेश्चन का A option right, D option right होगा, ठीक है। आइए देखते हैं जी चौदह नंबर सवाल। चौदह नंबर सवाल कहता है मनुष्य में डॉट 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 ना होते तो हम नहीं जानते कि उस मूंगी उस मूंगी उस मूंगी सृष्टि का क्या हाल होता। यानी कि आपको ध्यान से क्वेश्चन को समझना है, यानी कि मनुष्य में खाली स्थान ना होते तो हम नहीं जानते कि उस मूंगी सृष्टि का जो है क्या हाल होता। तो हमारा वाक शक्ति, यानी कि इस खाली स्थान पे जो है वाक शक्ति भराएगा। और अगर आप अगर हम इस सेंटेंस को पूरा पढ़ें तो मनुष्य में वाक शक्ति ना होता तो हम नहीं जानते कि वह मूंगी सृष्टि का क्या हाल होता है। क्लियर है? चलिए देखते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हमारा राइट होगा। आ, ये है हमारा अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कहता है सच है जब मनुष्य बोलते नहीं तब तक उसका खाली स्थान प्रकट नहीं होता। यानी कि जब मनुष्य बोलते नहीं तब तक जो है उसका जो है उसके जगह पर क्या भराएगा, जो प्रकट नहीं होता, प्रकट नहीं होता। ऑप्शन देखिए अच्छाई, बुराई, गुण दोष या नन। तो यहाँ पर हमारा सी राइट होगा। यानी कि सच है कि जब मनुष्य नहीं बोलते, जब मनुष्य बोलते नहीं तब तक उनका जो है गुण दोष जो है प्रकट नहीं होता है। यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा, गुण, क्षमता, ठीक है। तो जब तक मनुष्य में क्षमता रहेगा तब तक ना उनका प्रकट नहीं होता। तो क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जी।
कैसी बातचीत राम रमौवल कह, कहलाएगी? यानी कि कैसी बातचीत जो है राम रमौवल कहलाएगी? तो ऑप्शन देखिए, दो से अधिक बातचीत, तीन से अधिक बातचीत, चार से अधिक बातचीत और पाँच से अधिक बातचीत। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा चार से अधिक बातचीत, ठीक है। और मैं इस क्वेश्चन से काफ़ी क्वेश्चन का सॉल्यूशन लेकर आया हूँ। देखिए क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखना है जी। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा था कि कैसी बातचीत राम रमौवल कहलाएगी, ठीक है। तो यानी कि चार से अधिक बातचीत जो है राम रमौवल कहलाएगी। अगर हम बोलें कि एडिसन के एडिसन के तरफ से, यानी कि एडिसन जो है अच्छे से बात करने के लिए, यानी कि एक अच्छा बात जो है दो दो ही आदमी के बीच हो सकता है। ये किसने कहा था? तो ये जो है एडिसन ने कहा था, है ना। क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जी। तो ये हमारा अगला नंबर सवाल, हिंदी प्रदीप मासिक पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ? हिंदी प्रदीप मासिक पत्रिका का प्रकाशन जो हुआ था दोस्तों वो हुआ था हमारा सत्रह सौ अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी को। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट होगा। पर, हिंदी प्रतीक मासिक पत्रिका का संपादन 1877 ईस्वी को हुआ था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बालकृष्ण भट्ट मूलत क्या थे? बालकृष्ण भट्ट जो है मूलत क्या थे? तो आइए ऑप्शन देखते हैं, निबंधकार, कथाकार, नाटककार और उपन्यासकार। तो यानी कि ये क्वेश्चन दो प्रकार के पूछ देंगे, लेकिन ऑप्शन यही रहेगा, आंसर भी रही रही यही रहेगा, ठीक है। तो सवाल सिर्फ चेंज रहेगा। जैसे कि यहाँ पर सवाल में है कि बालकृष्ण भट्ट मूलत क्या थे, तो वहाँ पर रहेगा कि बालकृष्ण भट्ट जो है यानी कि रचयिता, रचयिता पूछेगा, ठीक है, रचयिता रचनाकार, ठीक है। तो किस रचनाकार से थे? तो आपको तो ऑप्शन बता दिया, निबंधकार, कथाकार, नाटककार और उपन्यासकार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ए, निबंधकार, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखिए बाल गोविंद भगत जो है बातचीत के लिखने वाले कौन है? बातचीत के लिखने वाले ही बाल गोविंद भगत है। कौन है? तो बाल गोविंद, सॉरी बाल गोविंद भट्ट भट्ट है, ठीक है। तो बातचीत के लिखने वाले बाल गोविंद भट्ट है। अब देखिए बातचीत तो एक निबंध है, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया था, तो ये निबंध है, तो इस ये इसका जो मूलत यानी कि रचयिता, रचनाकार क्या होगा? निबंधकार होगा। क्लियर है, ए ऑप्शन राइट होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हमारा 19 नंबर सवाल, बालकृष्ण भट्ट के निबंध संग्रह का क्या नाम है? बालकृष्ण भट्ट के निबंध संग्रह का जो है क्या नाम है जी? तो उनका जो नाम है वो है भट्ट निबंध माला। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट होगा। देखते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हमारा 20 नंबर सवाल। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ, आपको एक लाइक करने में ज़रा भी देरी नहीं होगी। फटाफट से लाइक कर दें, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लेखक की दृष्टि में लेखक की दृष्टि में सृष्टि क्या है? लेखक की दृष्टि में सृष्टि क्या है? तो ऑप्शन देखिए, अंधी, गूंगी, बहरी और लंगड़ी। तो लेखक की दृष्टि में जो उसकी सृष्टि है वो है हमारा गूंगी। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बातचीत में लेखक को किसका किस्सा याद आ रहा था, आ रहा है? यानी कि बातचीत में लेखक को किसका किस्सा जो है याद आ रहा है? तो वो जो है हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा राइट। ऑप्शन ए में कह रहा कि रोम्बिसन, रॉबिन्सन क्रूसो का याद आ रहा था बातचीत में लेखक को, ठीक है, किसको? तो लेखक को बातचीत में राम बिसन क्रूसो का किस्सा याद आ रहा है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। देखते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन। बस कम से कम 30 प्लस क्वेश्चन होगा बातचीत से। मैंने कहा था ना, इसके अगर बोर्ड एग्जाम में बातचीत से आ जाए तो इसके अंदर से एक, इसके बाहर से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है, आएगा तो इसके अंदर से आएगा, मेरे उम्मीद से तो पंचानवे प्रतिशत तो गारंटी है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किसने कहा बोलने से ही मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है? किसने कहा था बोलने से ही मनुष्य के रूप का जो है साक्षात्कार होता है? तो वेन जॉनसन ने कहा था। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट होगा। वेन जॉनसन ने कहा था कि किसने कहा था, किसने कहा बोलने से ही मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किसने, किसने मतानुसार उसली बातचीत, असली टाइप करने में मिस्टेक हुआ होगा, जरा सा दो मिनट देखता हूँ किसने, ओके दो मिनट यहाँ पर टाइप करने में, तो यहाँ पर जी उसली के जगह पर असली होता, तो अगर हम पूरा सेंटेंस को पढ़े, किसके मतानुसार असली बातचीत केवल दो व्यक्तियों के बीच हो सकता है, तो मैंने अभी बताया था एडिसन के अनुसार जो है, यानी कि एडिसन ने कहा था कि मतानुसार यानी कि पर्सनल बात, अच्छा सी बात जो है दो व्यक्तियों के बीच हो सकता है, ठीक है, असली में। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। I hope कि उतना हिंदी को पूरा दिमाग पे लेकर नहीं चलना, ये कहानी है, आपको बस याद करना है, पढ़ना है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चौबीस नंबर सवाल है, दो बुढ़ों की बातचीत का आम विषय क्या होता है जी? यानी कि जब दो बुढ़ा आपस में बातचीत करता है तो उसके आम विषय का क्या होता है? ऑप्शन देखिए, जमाने की शिकायत, या बहु बेटियों के संबंधित, या सहपाठियों के गुण अवगुण, या राजकार की बातचीत। तो हमारा राइट आंसर जो होगा हमारा ये होगा, यानी कि जमाने की शिकायत। अगर आप इस क्वेश्चन को नहीं समझे तो मैं आपको समझाऊंगा। देखिए क्वेश्चन का मतलब है कि दो बुढ़ा, दो बुढ़ा आपस में बात कर रहा है, ठीक है, तो सोचिए, दिमाग से सोचिए कि ये दो बुढ़ा जो है आपस में किस चीज़ के बारे में बात करेगा, यानी कि उसका विषय, उसका सब्जेक्ट क्या रहेगा, तो उसका सब्जेक्ट जो है जमाने की शिकायत पर रहेगा। इसी प्रकार एक क्वेश्चन और दिखाऊंगा, I hope कि उसको देखकर आप समझ जाओगे, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक के अनुसार किन लोगों में बातचीत का हुनर है? लेखक के अनुसार जो है किन लोगों में बातचीत का हुनर है? तो ऑप्शन देखिए, अमेरिकियों में, चीनियों में या यूरोप वासियों में या एशियाओं में। यानी कि चीनियों मतलब ची, या चीन, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा हमारा, यहाँ पर जो हमारा 25 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जी, यानी कि यूरोप वासियों में। लेखक के अनुसार किन लोगों के, किन लोगों में बातचीत का हुनर है? तो यूरोप वासियों में जो है बातचीत का हुनर है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जो मैंने आपको बोला था कि आइए आगे दिखाते हैं जी, जो मैंने आपको बताया था कि दो बुढ़ों को आपस में बातचीत करेगा तो वो जमाने की शिकायत के बारे में विषय उसका आम रहेगा, यानी कि सब्जेक्ट रहेगा। और अगर हम बोले कि दो बुढ़ियों में जो है अगर बातचीत रहेगा, अगर दो बुढ़ियों में बातचीत का अगर आम विषय खोजे तो वह क्या रहेगा? तो आप तो यहाँ पर ऑप्शन पढ़ के बता सकते हो कि बहू बेटियों के बारे में रहेगा। अगर दो बुढ़ियों को आपस में बैठा दीजिएगा तो वो उस पर तो चर्चा होगी, बहू बेटियों पर तो चर्चा जरूर होगी, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आधुनिक रूस, आधुनिक रूस का पंडितों में बातचीत को क्या कहते हैं? आधुनिक, आधुनिक रूस का पंडित, आधा, आधुनिक रूस का पंडितों की बातचीत को क्या कहते हैं जी? ऑप्शन देखिए संवाद, वार्तालाप, एकाल्पा, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर भी हो जाएगा इन डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। देखते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये है हमारा 28 नंबर सवाल, मनुष्य का बातचीत का उत्तम तरीका क्या है? मनुष्य का बातचीत का जो है उत्तम तरीका क्या है जी? तो हमारा उत्तम तरीका जो है वो है हमारा, यहाँ पर देखिए ऑप्शन डी होगा, वाक्य होकर अपने से बातचीत। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट होगा। देखते हैं जी 29 नंबर सवाल, ठीक है, सारे क्वेश्चन को याद करना है। रविंसन क्रूसो ने 16 वर्ष, 16 वर्ष से उत, उत यार टैप लगा गलत, तो यहाँ पर टैप में काफ़ी मिस्टेक हुआ था। रवि, अगर पूरा पढ़े तो हम रविंसन क्रूसो ने 16 वर्ष में 16 वर्ष के उपरांत किसके मुख से एक बात सुनी, ठीक है, यानी कि 16 वर्ष के उपरांत जो है किसके मुख्य से, यानी कि मुंह से एक बात सुना था। तो आइए देखिए ऑप्शन कहता है जी हमारा, यानी कि इस क्वेश्चन का हो जाएगा ए, है ना, फ्राइडे के मुंह से ही सुना था। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हमारा उन्नीस तीस नंबर सवाल, नाटक के प्रारंभ में होने वाली मंगल पाठ को क्या कहा जाता है? नाटक के प्रारंभ में होने वाली मंगल पाठ को क्या कहा जाता है? तो नाटक के जो प्रारंभ के पाठ होने वाली मंगल पाठ को जो कहते हैं उसे हम लोग कहते हैं जी नांदी पाठ, ठीक है, नांदी पाठ। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसके अनुसार, किसके अनुसार असल बातचीत दो लोगों के बीच हो सकता है? जैसे कि मैंने अभी बताया था कि असल बातचीत जो है कौन कहा था, तो एडिसन ने कहा था, ठीक है। एडिसन ने अपने दिमाग से असल बातचीत जो है दो लोगों के साथ हो सकता है, ये जो है एडिसन ने प्रूफ करके बताया था। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दोगे कि किसके अनुसार जो है असल बातचीत दो लोगों के बीच हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए दो लोगों के बीच, यानी कि दो हमारा राइट आंसर होगा, यानी कि इकतीस का जो है हमारा ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, यानी कि दो लोगों के बा-, दो लोगों के बीच ही हमारा असल बात जो है असल बातचीत होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जी। ये हमारा बत्तीस नंबर सवाल, इनमें से कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट द्वा-, भट्ट द्वारा रचित है? ठीक है, टाइप में काफ़ी मिस्टेक है। इनमें से कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट द्वारा जो है रचित रहे? तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन देख लेते हैं, गोदान, अपने अपने अजनबी, मैली आंचल और सौ आ, सौ आजान एक सुजान। तो ये जो हमारा बालकृष्ण भट्ट के द्वारा जो हमारा रचित है वो है जी हमारा इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट होगा, सौ आजान एक सुजान। ठीक है, ये जो है बाल गोविंद भट्ट के द्वारा रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बातचीत के बातचीत से मन किस प्रकार का हो जाता है? यानी कि जब बातचीत करते हैं तो उसके बाद जो है मन किस प्रकार का हो जाता है जी? तो ऑप्शन देखिए, भारी और भोजिल, हल्का और स्वच्छ, मैला कुचैला या क्रोध पूजी। तो बातचीत से जो हमारा मन जो है वो हो जाता है जी हल्का और स्वच्छ, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट होगा, हल्का और साफ सुथरा। ठीक है, दिमाग फ्रेश। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। माइंड फ्रेश जिसको इंग्लिश में कहते हो, चौंतीस नंबर सवाल देखिए जी, राम, आ, आ, राबिसन क्रू-, रॉबिन्सन क्रूसो को कब तक मनुष्य का मुख्य देखने को ना मिला? ठीक है, जैसे कि मैंने बताया था कि सोलह वर्ष के बाद तक, ठीक है, सोलह वर्ष के बाद तक जो है किसका फ्राइडे के मुंह से सुनने का मिला था। तो यहाँ पर उल्टा क्वेश्चन है कि रॉबिन्सन क्रूसो को जो है कब तक मनुष्य का मुख देखने का ना मिला था? तो सोलह वर्ष के बाद, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट होगा। ठीक है, आइए देखते हैं जी लास्ट क्वेश्चन है ये हमारा इस वीडियो का, और I hope पैंतीस क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, ये किसने कहा था? जैसे कि मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में कवर किया था कि बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, तो ये किसने कहा था जी? तो ऑप्शन देखते हैं, बेन जॉनसन ने या मार्क जॉनसन ने या नील जॉनसन ने या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो है बेन जॉनसन ने कहा था। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट होगा। क्लियर है? तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया था पैंतीस नंबर सवाल बताया कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, और I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
अगर आप ये पीडीएफ लेना चाहते हैं बातचीत का, तो आपको थोड़ा सा और मेरे साथ मेरे साथ जो है आपको टाइम देना पड़ेगा। आप क्या कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा इस वीडियो के नीचे, ठीक है। ये जो हमारा बातचीत का वीडियो है, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइएगा ना, तो उसमें लिंक रहेगा Download पीडीएफ के नाम पे, ठीक है, Download पीडीएफ। तो उसमें आपको लिंक पर क्लिक करना है। जैसे आप लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो आप जो है आराम से उसको Download कर सकते हैं। वो आपको ब्राउज़र में ओपन कर देगा और आप इसको आराम से Download कर सकते हैं। तो क्लियर है जी। एक बार लास्ट में मैं आपको एक रिवीजन कराना चाहूँगा जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। देखिए वह कौन सा क्वेश्चन है जी। तो मैं बार बार यही कहूँगा, राइटर का नाम याद करो। अगर आप राइटर की वीडियो नहीं देखे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिलेगा आपको। पाठ यानी कि पहला, सभी का कहानी निबंध हो या रेखा चित्र हो या एकांकी हो या बाल कथा हो, सभी के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया हूँ जो नीचे डिस्क्रिप्शन में है, किसके उनके लिखने वाला कौन है, ठीक है, यानी कि राइटर्स नेम। तो देखिए यहाँ पर बातचीत को लिखने वाला बालकृष्ण भट्ट है, एग्जाम्पल के तौर पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार नेक्स्ट वीडियो भी हमारा आएगा, नेक्स्ट I hope कि उसने कहा था, तो सारे वीडियो आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटे को दबा दो। और हाँ, ये वीडियो में मेरा भी कुछ गलती है जी, टाइप करने में, टाइप में काफ़ी गलती था, माफ़ करना। वीडियो पीडीएफ में आपको ऐसा नहीं होगा। Thank you, that's all.